Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, हम जैसे स्मॉल क्रिएटर की सबसे बड़ी दिक्कत होता है हमारे वीडियो में व्यूज़ कमाना। यहाँ पे मैं आपको एक स्क्रीनशॉट या फिर एनालिसिस में वीडियो का दिखा रहा हूँ। इस पे आप देखिए, इस पे वीडियो सर्च से जो YouTube सर्च है वहाँ से सबसे ज़्यादा व्यूज़ यहाँ पे आ रहा है। तो ये जो व्यूज़ आ रहा है, आप लोगों को पता होगा कि मेरा दो तीन चैनल है और इनमें से कुछ एक्सपेरिमेंट मैं कर रहा हूँ और जिस पे जो मेन चीज़ मुझे लगता है वो जिसमें आप लोगों के साथ इस चैनल पे मैं शेयर करने की दोस्तों कोशिश करता हूँ। तो ये वीडियो जिस टॉपिक के ऊपर मैंने वीडियो बनाया, लोगों ने लाखों वीडियो बनाया, मुझसे बहुत ज़्यादा व्यूज़ वाला वीडियो है। लेकिन ये वीडियो अगर मैं कुछ टर्म है सर्च टर्म के ऊपर अगर मैं सर्च करता हूँ YouTube में जाके, तो यही वीडियो आती है सबसे ऊपर। यानी इस वीडियो YouTube जो है रैंक में भेज रहा है, कुछ कीवर्ड्स इस वीडियो का यहाँ पे रैंक में ऊपर आ रहा है, इसीलिए इस पे व्यूज़ आ रहा है। यहाँ पे मैं और एक वीडियो आपको दिखाता हूँ और इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो YouTube जो सजेशन है वहां से ज़्यादा व्यूज़ आ रहा है। यानी YouTube इस वीडियो को बार बार सजेस्ट कर रहा है, रिकमेंड कर रहा है, लोगों को सामने इस वीडियो को रखता है। क्यों रखता है YouTube? क्योंकि इस वीडियो में कुछ तो चीज़ है जिसके लिए बार बार ये रखता है। और ये कुछ मेरे दो चैनल का कुछ इस तरह का वीडियो है जिनमें ही ज़्यादा व्यूज़ आ रहा है और बाकी में उतना ज़्यादा व्यूज़ नहीं आ रहा है। यहाँ पे मैं आपको और एक एनालिसिस में दिखाता हूँ। ये जो है इसको आप देखो कहाँ से ब्राउज फीचर से कुछ व्यूज़ आ रहा है। तो अगर आप एक बिल्कुल नया क्रिएटर है हमारी तरह, मैं भी आपकी तरह एक नया क्रिएटर हूँ, फिर भी जितना डेढ़ दो साल का एक्सपीरियंस है और जो दो तीन चैनल मेरा है उनके ऊपर मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपका बिल्कुल नया चैनल है तो आप इन तीन चीज़ के ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो बहुत अच्छा होगा। लेकिन इनमें से जो तीनों चीज़ है भाई वो पहले पहले आप नहीं कर सकते। आप बिल्कुल एक नए न्यू क्रिएटर हो, अगर ब्राउज फीचर से आपके वीडियो में आपको व्यूज़ आपको चाहिए तो आपको एक अच्छा बैन अच्छा थंबनेल बनाना आपको बनाना पड़ेगा। अगर आप अच्छा थंबनेल नहीं बना पाओगे तो आपकी वीडियो में क्लिक नहीं होगा, आपकी सीटीआर हाई नहीं होगा, तो ब्राउज फीचर से आपका व्यूज़ नहीं आएगा उस वीडियो में। और अगर आप रिकमेंडेशन से व्यूज़ लाना चाहते हो, हालांकि जो एक नया चैनल अगर होता है तो रिकमेंडेशन में अगर चला जाए तो बहुत ज़्यादा व्यूज़ आता है उस वीडियो से। जैसे शॉर्ट्स में आप देखोगे, शॉर्ट्स फीड में अगर YouTube रिकमेंड करता है तो उससे बहुत ज़्यादा व्यूज आता है। अगर आप रिकमेंडेशन में अपने वीडियो को भेजना चाहते हो तो भी आप नए नए नहीं कर सकते। अभी आपने एक वीडियो को पब्लिश किया, बहुत जल्दी आपको उस वीडियो YouTube रिकमेंड नहीं करेगा, कुछ टाइम लगेगा। YouTube की जो एल्गोरिथम है उसके साथ आपकी वीडियो फिट बैठनी चाहिए। जैसे आपका थंबनेल अच्छा, सीटीआर अच्छा होनी चाहिए, आपकी जो रिटेंशन है वो अच्छी होनी चाहिए, ऑडियंस आपकी वीडियो में रहनी चाहिए, तब जाके धीरे धीरे आपकी वीडियो रिकमेंड करता है। सच मानिए, मैं आपको एक बार बताता हूँ, मैंने देखा है कि जितना लंबा वीडियो आप बनाते हो उस लंबा वीडियो को YouTube रिकमेंड ज़्यादा करता है। यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। लंबा वीडियो 6 से 8 मिनट 10 मिनट के ऊपर जो वीडियो होता है ना, उन वीडियो को ज़्यादा YouTube रिकमेंड करता है, मैंने देखा है। तो इस पे आप ट्राई कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट होगा मुझे पता नहीं, लेकिन जो मेरे साथ एक्सपेरिमेंट में जो कर रहा हूँ उनमें जो आ रहा है मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अब हो गया तीसरा चीज़, और इन तीसरा चीज पे अगर आप बिल्कुल न्यू क्रिएटर हो तो आप बहुत ज़्यादा ध्यान दे सकते हो, वो है आपके वीडियो को रैंक में ऊपर लाना, यानी सर्च में आपके वीडियो को टॉप में रैंक कराना। बिल्कुल नए क्रिएटर आप है, सब्सक्राइबर नहीं आ रहा है, व्यूज बहुत कम आ रहा है, आपको कुछ कीवर्ड्स को आपको टारगेट करना है और आपकी कैटेगरी के अनुसार कुछ कीवर्ड्स होता है जिनके ऊपर आप वीडियो बनाना ही पड़ेगा आपकी इस कैटेगरी के ऊपर। तो उस कैटेगरी के ऊपर आप इस कीवर्ड को टारगेट करके अच्छा वीडियो आप बनाइए ताकि आपके video rank में जाए। और इस वीडियो में ऐसा मैं आपको तीन या चार बातें बताऊंगा, पॉइंट में आप लोगों से शेयर करूंगा जो मैंने खुद एक्सपेरिमेंट कर रखा है, जो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगा। मैं गारंटी के साथ आपको कहता हूं, इस वीडियो को आप कंप्लीट दिखेगा, बहुत ज़्यादा फायदा आपको होगा। अगर वो यूज़ करेंगे ना तो आपकी वीडियो नंबर वन में रैंक कर सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कर जाएगा, कर सकता है। अगर कर जाएगा तो मैं भी अपना वीडियो को क्यों नहीं मैं कर पा रहा हूँ, लेकिन कर सकता है। जो मैंने एक दो वीडियो देखा है जो मैं कर रहा है, तो ये आपके साथ भी दोस्तों हो सकता है। अगर आप चाहते हो कि आप ही किसी भी वीडियो टॉप में रैंक करें तो आपको कीवर्ड्स के ऊपर जरूर ध्यान देना है। और कीवर्ड्स आपको कहाँ से मिलेगा, कुछ स्पेशल तरीका होता है कीवर्ड्स को लगाने का जो मैंने खुद यूज़ किया है और वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहला जो स्पेशल चीज़ है कि YouTube आपको जो कीवर्ड रिकमेंड करता है, YouTube की रिकमेंड करने वाला कीवर्ड से आप यूज़ करें, वही कीवर्ड्स YouTube आपको रिकमेंड करता है जो लोग ज़्यादा सर्च करते हैं, ज़्यादा लोग ढूंढते हैं। इस वीडियो, किसी भी एक वीडियो के रिलेटेड जो कीवर्ड्स YouTube ढूंढ YouTube जो ढूंढ के आपको देता है, आप जो सर्च बार है वहाँ पर जाके सर्च कर सकते हो किसी भी कीवर्ड, और नीचे जो आएगा उन पे आप अच्छी तरीके से आप उनको यूज़ कर सकते हो। कीवर्ड्स यूज़ करने का और एक तरीका है, कुछ टाइप का कीवर्ड होता है, जैसे बिल्कुल शॉर्ट्स कीवर्ड होता है, आप बिल्कुल शॉर्ट्स कीवर्ड यूज़ करो, दो शॉर्ट्स तीन शॉर्ट्स कीवर्ड को एक साथ जोड़ के आप एक लॉन्ग कीवर्ड बना सकते हो। तो इस तरीके से शॉर्ट्स कीवर्ड, लॉन्ग कीवर्ड और कुछ जनरल कीवर्ड होता है। जनरल कीवर्ड आपको हर वीडियो में यूज करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जैसे आपका चैनल का नाम हो गया, आपका चैनल का कैटेगरी हो गया, ऐसा कुछ कीवर्ड्स है जो हमेशा आप अपने हर वीडियो में, वीडियो की जो टैग सेक्शन है उस पर आप जरूर यूज करो। इससे क्या होगा, आपकी एक वीडियो चल रहा है, नीचे से आपकी दूसरे वीडियो धीरे धीरे रिकमेंडेशन में आना स्टार्ट हो जाएगा, बहुत जरूरी है। और इस तरीके से आप अगर कीवर्ड यूज करेंगे। और एक बात आप ध्यान रखना, बहुत लोग कहते हैं कि जो टैक्स है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं आपको कहूँगा, मैंने बहुत रिसर्च किया इसके ऊपर, मैंने देखा है आपकी थंबनेल, आपके टाइटल और आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन, ये तीन चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत लोग डिस्क्रिप्शन में ध्यान नहीं देते। आपको जितना टाइटल में ध्यान देना है, टैग में ध्यान देना है, उतना अपना डिस्क्रिप्शन में भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और सब मिलके ना जब आपकी वीडियो रैंक करने स्टार्ट करेगा तो बहुत आसानी से आपकी वीडियो ऊपर आ जाएगा, इन सारे चीज़ों पे अगर आप ध्यान रखते हो तो। और एक नया चैनल के लिए आपकी वीडियो सजेशन में भी जाएगा और आपकी वीडियो अगर सर्च में आएगा तभी आपकी चैनल धीरे धीरे यहाँ पे ग्रो हो सकता है। अभी की जो कंपटीशन है, तो बाकी जो मैंने बताया है, जैसे थंबनेल बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, जो मैं भी अभी अच्छी तरह थंबनेल बना नहीं पाता। धीरे धीरे आप सिंपल थंबनेल भी अगर आप बनाना चाहो तो, तो भी आपको बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कीवर्ड्स के ऊपर ध्यान दोगे अच्छी तरीके से अपने वीडियो, बहुत लोग कहते हैं कि टेक्स्ट का रोल क्या होता है, टेक्स्ट का रोल दोस्तों इतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन आपके वीडियो का थंबनेल, टाइटल और डिस्क्रिप्शन का रोल बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए जब भी आप वीडियो को अपलोड किया करो, पहले आप अपने टाइटल और अपने डिस्क्रिप्शन में और अपने जो थंबनेल होता है उस पर आप सबसे ज़्यादा ध्यान दो। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट होता है वो आपके टेक्स्ट में वीडियो के पहले आप लगाओ और धीरे धीरे आपके वीडियो पे व्यूज़ अगर ऑडियंस रिटेंशन वगैरह अगर सही रहेगा तो आपकी वीडियो धीरे धीरे सर्च में यहाँ पे आ सकता है। अगर इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी कमेंट, कोई भी आपका कोई भी राय सुझाव है तो ज़रूर मुझे कमेंट जरूर करना। हमारे चैनल पे अगर आप बिल्कुल नए विजिटर हो तो वीडियो को लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए मिलते हैं किसी अगले नेक्स्ट वीडियो में, तो भाई को दीजिएगा इजाजत। जय हिंद।